नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 21 अक्टूबर के प्रमुख समाचारों पर आधारित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का डेली क्विज। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, बौद्ध धर्म में कुशीनगर का एक महत्वपूर्ण स्थान है क्योंकि, और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहाँ पर चर्चा हो रहा है कुशीनगर का। आप इस फिगर में देख सकते हैं, इस फिगर में उन सभी स्थानों का चर्चा किया गया है जो स्थान भगवान बुद्ध के जीवनी से जुड़े हुए हैं और इन सभी महत्वपूर्ण स्थानों को सरकार के द्वारा जोड़ने की योजना बनाई जा रही है, जिसे कि बौद्ध परिपथ का नाम दिया गया है। और अगर हम कुशीनगर की बात करें तो यह वही शहर है जहां पर भगवान बुद्ध की मृत्यु हुई थी, जिसे हम महापरिनिर्वाण के नाम से जानते हैं। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जहां पर कहा जा रहा है गौतम बुद्ध ने यहाँ महापरिनिर्वाण प्राप्त किया। तो ध्यान रखेंगे क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। इस फिगर को भी आपको ध्यान में रखना है और इन सभी स्थानों को जोड़ने की सरकार के द्वारा योजना बनाई जा रही है, जिसे कि बौद्ध सर्किट यानी कि बौद्ध परिपथ का नाम दिया गया है। और इसी से जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जहां पर यह बताया गया है कि प्रधानमंत्री के द्वारा कुशीनगर में एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट का शुभारंभ किया गया है और इसके अलावा उस क्षेत्र को डेवलप करने के लिए भी बहुत सारी योजनाएं चलाई जा रही हैं। तो इस न्यूज को आप लोग ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए अब क्वेश्चन नंबर टू पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित में से कौन सा देश काला सागर के साथ सीमा साझा करता है? और यहां पर आपको पांच देशों के नाम दिए गए हैं। पहला देश है रूस, दूसरा है रोमानिया, तीसरा है यूनान, चौथा है तुर्की और पांचवा है बुल्गारिया। अगर आप इस फिगर को ध्यान से देखें तो यहां पर आपको दिखेगा ये रहा ब्लैक सी और यहां पर आप देख सकते हैं कि वे कौन-कौन से देश हैं जिसकी सीमा ब्लैक सी से लगता है। आप यहां पर देख सकते हैं कि रसिया की सीमा ब्लैक सी से लगता है, यूक्रेन, रोमानिया, बुल्गारिया, तुर्की और जॉर्जिया ऐसे देश हैं जिसकी सीमा ब्लैक सी से लगता है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर यूनान एक ऐसा देश है जिसकी सीमा काला सागर यानी कि ब्लैक सी से नहीं मिलता। इसके अलावा रूस, रोमानिया, तुर्की और बुल्गारिया ये वो सारे देश हैं जिनकी सीमा ब्लैक सी से लगती है। और इसके आधार पर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि वन, टू, फोर एंड फाइव। तो ध्यान रखिएगा क्वेश्चन नंबर टू का आंसर है ऑप्शन नंबर सी। इस फिगर को भी आप लोग ध्यान से देख लेंगे। और इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जिसका शीर्षक है Pentagon chief urges more Black Sea security ties. तो यहां पर यूएस डिफेंस सेक्रेटरी के द्वारा यह कहा गया है कि ब्लैक सी के एरिया में रूस के एग्रेशन को रोकने के लिए, उसे काउंटर करने के लिए नाटो को इसके आसपास के देशों के साथ मिलकर के काम करना चाहिए। आप देख सकते हैं कि रूस के द्वारा यूक्रेन के साथ कुछ एग्रेशन दिखाया जा रहा है और यहां पर उसी को देखते हुए इस पूरे एरिया का जो टेंशन है वो बढ़ गया है। यहाँ पर रोमानिया जो कि पहले से ही नाटो का एलाई है, वहां पर अमेरिका के कुछ सैनिक मौजूद हैं, लेकिन अमेरिका का ये कहना है कि रूस को इस क्षेत्र में कमजोर करने के लिए बाकी जो सारे देश हैं उसके साथ मिलकर के उसको काम करना चाहिए। आपको याद होगा कि यूक्रेन और जॉर्जिया भी नाटो में शामिल होना चाहते हैं और इसी को देखते हुए ये सारी रणनीति यहाँ पर बनाई जा रही है नाटो के द्वारा। आइए अब क्वेश्चन नंबर थ्री पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है उदारीकृत प्रेषण योजना यानी कि लिबरलाइज रिमिटेंस स्कीम के तहत निवासी व्यक्तियों को एक वित्तीय वर्ष में निम्नलिखित में से कितनी राशि प्रेषित करने की अनुमति है। और यहां पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहां पर चर्चा हो रहा है LRS यानी कि लिबरलाइज रिमिटेंस स्कीम का। अगर हम इस योजना की बात करें तो इस योजना को रिजर्व बैंक के द्वारा 2004 में शुरू किया गया था और इस योजना के तहत निवासी व्यक्तियों को यानी कि जो भारत के निवासी हैं उन व्यक्तियों को एक वित्तीय वर्ष के दौरान किसी अन्य देश में निवेश और व्यय के लिए एक निश्चित राशि भेजने की अनुमति दी जाती है। और यहाँ पर जो नियम है उसके अनुसार निवासी व्यक्ति प्रति वित्तीय वर्ष में दो लाख पचास हजार अमेरिकी डॉलर तक प्रेषित कर सकते हैं। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि दो लाख पचास हजार डॉलर। तो ध्यान रखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर है ऑप्शन नंबर सी। इस योजना से जुड़ी ही कुछ बातें आपको ध्यान में रखनी है। यहाँ पर कहा गया है कि ये जो पैसे निवासी व्यक्तियों के द्वारा अन्य देशों को भेजे जाएंगे उसका उपयोग यात्रा, चिकित्सा उपचार, अध्ययन, उपहार और दान, करीबी रिश्तेदारों के रखरखाव आदि से संबंधित खर्चों का भुगतान करने के लिए किया जा सकता है। इसके अलावा यहाँ पर यह भी कहा गया है कि जो राशि है उसका उपयोग शेयरों, ऋण उपकरणों में भी निवेश के लिए किया जा सकता है और विदेशी बाजार में अचल संपत्ति खरीदने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इन छोटी-छोटी बातों का आप लोग ध्यान में रखेंगे, इससे हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द इंडियन एक्सप्रेस में आया है जिसका शीर्षक है outward remittance in August hit all time high. और यहां पर बताया जा रहा है किस तरीके से कोविड नाइन्टीन का जो लॉकडाउन खुला है पूरी दुनिया में, उसके कारण भारत से विदेशों में जाकर के जो पढ़ने वाले छात्रों की संख्या है उसमें भी वृद्धि हुई है। और उसके कारण यहाँ पर जो डेटा दिया गया उसमें बताया गया है कि LRS स्कीम के तहत अगस्त 2021 में पिछले सालों की तुलना में ज्यादा पैसे बाहर भेजे गए हैं। तो इस न्यूज को भी आप लोग ध्यान से पढ़ लेंगे। यहाँ पर आउटवर्ड रिमिटेंस की बात हो रही है, यानी कि वो पैसे जो भारत से किसी विदेशी देश में जाते हैं, और यहाँ पर इन रिमिटेंस में बहुत ज्यादा बढ़ोतरी हुआ है। आइए अब क्वेश्चन नंबर फोर पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है तापमान वृद्धि के प्रभाव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और यहाँ पर आपको तीन कथन दिए गए हैं और आपसे पूछा जा रहा है उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। यहाँ पर पहला कथन है तापमान बढ़ने से पौधों की परिपक्वता अवधि कम हो जाती है।
इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द इंडियन एक्सप्रेस में आया है, जिसका शीर्षक है India Brazil saw biggest jump in heat related death in 2018-19। जब आप इस न्यूज को पढ़ेंगे तो यहां पर यह समझाया गया है कि तापमान बढ़ने के कारण जो पौधों की मैच्योरिटी टाइम है उसमें कमी हो जाती है, वह छोटे हो जाते हैं, जिसके कारण इसका असर उनके पैदावार पर पड़ता है। और यहाँ पर उसका डेटा भी दिया गया है। यहाँ, यहाँ पर कहा गया है कि मेज में पैदावार में 6% की कमी आई है, वीट में 3% की कमी आई है, और ये सारे इसलिए हुए हैं क्योंकि यहाँ पर जो तापमान है वो बढ़ा है और जिसके कारण इन पौधों के जो मैच्योरिटी टाइम है वो भी कम हो गई है और इसका असर इन पौधों के पैदावार पर पड़ा है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पहला कथन पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को, और दूसरा कथन है तापमान बढ़ने से पैदावार कम होती है। तो यहाँ पर अभी हमने देखा कि यहाँ पर पूरा डेटा दिया गया है कि किस तरीके से तापमान बढ़ने के कारण जो पौधों की मैच्योरिटी टाइम है उसमें कमी आती है और उसके कारण उनकी पैदावार में कमी आती है, जिसका डेटा यहाँ पर साझा किया गया है। और इसके आधार पर देखा जाए तो यहाँ पर दूसरा कथन भी सही है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है गर्मी के संपर्क में आने से होने वाली मौतों के मामले में विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार यूरोपीय क्षेत्र सबसे अधिक प्रभावित है। तो यहाँ पर यह कथन भी सही है। जब आप इस न्यूज को पढ़ेंगे तो यहाँ पर कहा गया है कि हालांकि 2018 से 19 के बीच में यूरोपीय रीजन में गर्मी से मरने वालों की संख्या में कमी आई है, लेकिन फिर भी ये जो यूरोपियन क्षेत्र है वह इससे सबसे ज्यादा प्रभावित क्षेत्र है। 1.08 यानी कि 1,08,000 लोगों की मृत्यु गर्मी के कारण हुई है। तो यहाँ पर इस न्यूज के आधार पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो तीसरा कथन है वो बिल्कुल सही है, यानी कि क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पर सारे के सारे कथन सही हैं। आइए अब एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे चर्चा कर लेते हैं, और ये क्वेश्चन 2019 में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर 5 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और यहाँ पर आपको 3 कथन दिए गए थे और आपसे पूछा जा रहा है कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। यहाँ पर पहला कथन है, कृषि मृदाएं पर्यावरण में नाइट्रोजन के ऑक्साइड निर्मुक्त करती हैं। तो ये बात बिल्कुल सही है। आप सभी जानते हैं कृषि मिट्टी नाइट्रस ऑक्साइड के एक बहुत बड़े स्रोत का प्रतिनिधित्व करती है और यहाँ पर जो अनुमान लगाया गया है उसमें यह कहा गया है कि वैश्विक स्तर पर कृषि मिट्टी के कारण 2 से 4 मिलियन टन नाइट्रस ऑक्साइड वातावरण में उत्सर्जित होता है। यानी कि यहाँ पर जो पहला कथन है वो पूरी तरीके से सही है।
आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, मवेशी पर्यावरण में अमोनिया निर्मुक्त करते हैं। तो यहाँ पर यह बात भी बिल्कुल सही है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि संयुक्त राष्ट्र का जो रिपोर्ट है उसके अनुसार दुनिया भर में जो पशुधन है वह पर्यावरण में छोड़े गए सभी ग्रीन हाउस गैसेस जैसे methane, carbon dioxide, nitrous oxide, fluorine का लगभग 14.5 प्रतिशत उत्सर्जित करता है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर दूसरा कथन पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, कुक्कुट उद्योग पर्यावरण में अभिक्रियाशील नाइट्रोजन यौगिक निर्मुक्त करते हैं। तो यहाँ पर हमने अभी अभी देखा कि जो यूएन का रिपोर्ट है उसमें भी इस बात का जिक्र किया गया है, यानी कि यहाँ पर जो तीसरा कथन है वो भी सही है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर तीनों के तीनों कथन सही हैं। आइए अब आज के तथ्य के ऊपर चर्चा कर लेते हैं और आज हम चर्चा करने वाले हैं लोकसभा के उपाध्यक्ष के बारे में। और इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आया है जिसका शीर्षक है questions around the election of deputy speaker. अगर हम डिप्टी स्पीकर की बात करें तो आप सभी को पता होगा कि स्पीकर के चुनाव होने के बाद लोकसभा के डिप्टी स्पीकर का चुनाव होता है और चुनाव की तारीख स्पीकर के द्वारा तय की जाती है। यहाँ पर आपको यह भी ध्यान में रखना है कि ग्यारहवीं लोकसभा के बाद से यह आम सहमति बनी है कि जो लोकसभा का स्पीकर होगा वह सत्ता में बैठी पार्टी का होगा और जो डिप्टी स्पीकर होगा वह मुख्य विपक्षी पार्टी का होगा। अगर हम डिप्टी स्पीकर के शक्तियों की बात करें तो आप सभी ये जानते होंगे कि जब स्पीकर का पद खाली हो जाता है, जब स्पीकर सदन में मौजूद नहीं रहते हैं, तो उस समय डिप्टी स्पीकर के द्वारा स्पीकर का पद संभाला जाता है। और जब डिप्टी स्पीकर स्पीकर के पद को संभालता है तो उसके पास वो सारी शक्तियां होती हैं जो स्पीकर के पास होती हैं। आपको यहाँ पर यह भी ध्यान में रखना है कि जब दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई जाती है और उस समय अगर स्पीकर मौजूद नहीं रहता, वो अनुपस्थित रहता है, तो ऐसे मामलों में भी डिप्टी स्पीकर के द्वारा ही इस संयुक्त बैठक का अध्यक्षता किया जाता है। वोटिंग के समय अगर बराबरी की स्थिति होती है तो उसके पास वोट डालने का विशेषाधिकार होता है। कहने का आशय ये है कि जब डिप्टी स्पीकर स्पीकर के पद को संभालता है तो उसके पास वो सारी शक्तियां होती हैं जो स्पीकर के पास होती हैं। यहाँ पर एक और बात आपको ध्यान में रखना है कि डिप्टी स्पीकर के पास एक विशेषाधिकार होता है और वह यह है कि जब भी उसे किसी संसदीय समिति का सदस्य बनाया जाएगा तो वह स्वतः ही उस समिति का अध्यक्ष बन जाता है। ये बात आपको ध्यान में रखना है, जो कि एग्जाम में बार-बार पूछा जाता है। आशा करता हूं कि आपको आज का ये डेली क्विज पसंद आया होगा। सारे क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक से जुड़े हुए हैं। आप इन टॉपिक को रिवाइज कर लेंगे, क्वेश्चन को रिवाइज कर लेंगे और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर से लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं डेली क्विज के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।